जिला भर में बच्चों को कई तरह की मोसमे बिमारियों से बचाव के लिए जिला प्रशासन भी अपस्तरक हो गया है इसके लिए बकायदा जिलादीश राकेश प्रजापती की ओर से धरमशारा में कई अधिकारियों के साथ बैठक भी की गई है पैठक में जिलादीश राकेश प्रजापती ने कहा कि कांगडा में 4,26,255 बच्चों और किशोरों को क्रीमी नाशक अलवंडा जोल को 93,408 बच्चों को बिटामिन एक ही खुराक पिलाए जाएगी ताकि बच्चों को मोसमी बिमारियों से बचाया जा सके राकेश प्रजापती ने कहा कि इसके लिए बकाईदा एक अभ्यान चलाए जाएगा जो कि 2 नमबर से 10 नमबर 2020 तक चलेगा ताकि जिलाभर का कोई भी बच्चा इस खुराक से महरूम ना रह पाए राकेश प्रजापती ने कहा कि उनका टारगेट है कि इस अभ्यान के तहट एक साल के बच्चे से लेकर 19 साल तक की आयू बढ़ के हर बच्चे को घर द्वार जाकर क्रीमी नाशक दवाई अलवेंड़ा जोल उपलगत करवाई जाए और इसके साथ ही एक साल से लेकर 5 साल प्रजापती ने कहा कि बच्चों और किशोरों में क्रीमी संक्रमन के घातक दूश परिणामों से शारीरिक और बोधिक विकास के एक्ष्यमता प्रभावित होती है उपैक ने सभी संबंदित अधिकारियों को अभियान के तहत निर्धारित लक्षियों को खासल करने के लि प्रजापती ने मुखे जिकत्सा अधिकारी को आशा बरकर आंगनबाडी कारिकरता ए एन एम और स्वास्ते कारिकरताओं को कोबिड नैंटीन से संभावित संक्रमन के मद्द नजर सभी दिशा निर्देशों के पालन मास का प्रयोग और व्यक्तिगत सुच्चता को सुनि जाने के लिए विभाग के सोशल मीडिया ग्रूप के जरिये जानकारी सांजा करने के भी निर्देश दिये हैं एक ही सिरफ दी जाए और सबको ये इंस्ट्रेक्शन दी गई है क्योंकि कोबिड का समय चला हुआ है और इसलिए एक्स्ट्रीम प्रिकॉशन के साथ किस परकार हमारे जो आशा वर्कर्स हैं आंगनवारी वर्कर्स हैं घर घर जाकर और कैसे सेफ डिस्टन्स को मेंटेन करक सेफ प्रेक्टिसेस को मेंटेन करके ये जो टैबलेट्स हैं बच्चों को देंगे और साथी साथ क्योंकि हमारे को बहुत समय मिल रहा है दो नमबर से दस नमबर को और हम हर घर में जा रहे हैं इसलिए जो कोबिड से रिलेटेड जानकारी है वो भी आशा वर्कर्स और आं साथी साथ त्यार की जाएगी आपको पता होगा कि जब करोना का समय शुरू हुआ था उस समय हमने एक ACF एक्टिविटी की थी एक्टिव केस फाइंडिंग उस अस्तर पर तो नहीं कर पाएंगे लेकिन एक छोटे अस्तर पर अगले उन दिनों में जो 9 दिन हमारे पास हों होंगे एक छोटा सा ACF अभियान कोविट को लेकर भी साथी साथ चलाए दाएगा